नमस्कार, आप देख रहे हैं PunjabKesari, मैं हूं आपके साथ प्राची। Bharatiya Janata Party के प्रवक्ता Shehzad Poonawala आए दिन कांग्रेस या फिर आम आदमी पार्टी पर चुटकियां लेते रहते हैं। इस बार उन्होंने INDIA गठबंधन पर तंज कसा है। उन्होंने INDIA गठबंधन पर तंज कसते हुए कहा कि इनमें आपस में ही कलेश आज तक चल रही है। उन्होंने आगे कहा कि बंगाल में, पंजाब में, दिल्ली में, उत्तर प्रदेश में आज तक सुलह नहीं हो पा रही है। Shehzad Poonawala ने आगे बताया कि इस प्रकार के कलेश पूरे देश में चल रहे हैं, इसीलिए उन्होंने rahul gandhi को एक हिदायत भी दे दी। उन्होंने rahul gandhi को कहा कि उन्हें भारत जोड़ो न्याय यात्रा नहीं बल्कि इंडी जोड़ो यात्रा निकालनी चाहिए। आइए आपको पहले सुनाते हैं Shehzad Poonawala ने आखिर rahul gandhi को क्या कुछ कहा।
सीट देना नहीं चाहती और क्या दो सीट दे रही है, हमें उनकी चैरिटी नहीं चाहिए, इस प्रकार के वक्तव्य आते हैं। दूसरी ओर पंजाब कांग्रेस के मुखिया राजा वड़िंग कहते हैं कि तेरह के तेरह सीटों पर पंजाब में हम तैयारी कर रहे हैं, हम लड़ेंगे। तो इसका मतलब आज वही कलेश आज भी चल रहे हैं। बंगाल में, पंजाब में, दिल्ली में, उत्तर प्रदेश का कलेश अभी मिटा नहीं है। महाराष्ट्र में दोनों संजय के बीच में किस प्रकार का कलेश था, केरल में कांग्रेस पार्टी बनाम लेफ्ट पार्टी में क्या कलेश चल रहा है, इस प्रकार के कलेश पूरे देश में चल रहे हैं। और इसीलिए rahul gandhi को भारत जोड़ो न्याय यात्रा नहीं, इंडी जोड़ो यात्रा निकालनी चाहिए, क्योंकि इनके पास ना कोई मिशन ना कोई विजन, केवल और केवल अपना एम्बिशन, कमीशन, करप्शन और पोजीशन की जो प्यास है उसके लिए इस प्रकार के हथकंडे किए जा रहे हैं। चार मीटिंग हो गई, लोगो तय नहीं, लोगों के लिए क्या करना है तय नहीं, नीति तय नहीं, नेता के लिए भी झगड़ते हैं। और कल की जो मीटिंग थी वो भी कैंसिल हो गई। तो ये दिखाता है कि आज देश की जनता भी देख रही है कि किस प्रकार से केवल नकारात्मक एजेंडा लेकर और बिना कोई मिशन या विजन देश के लिए लेकर केवल और केवल अपने हितों को साधने के लिए और अपने स्वार्थों को साधने के लिए ये सब इकट्ठा हो रहे हैं।
आपको बता दें, लोकसभा चुनाव से ठीक पहले कांग्रेस नेता rahul gandhi फिर से यात्रा पर निकलने वाले हैं। 14 जनवरी से शुरू होने वाली इस यात्रा का नाम भारत जोड़ो न्याय यात्रा होगा। इस बात की जानकारी कांग्रेस के नेता जयराम रमेश ने दी। इससे पहले इस यात्रा का नाम भारत न्याय यात्रा दिया गया था। 6700 किलोमीटर लंबी यात्रा 15 राज्यों से होकर गुजरेगी। इस दौरान rahul gandhi बस और पैदल दोनों तरीके से यात्रा करने वाले हैं। इस यात्रा में INDIA गठबंधन के सहयोगी दलों को भी न्योता दिया जाएगा। rahul gandhi भारत जोड़ो न्याय यात्रा के जरिए 67 दिनों में 6713 किलोमीटर का सफर तय करेंगे। ये यात्रा 15 राज्यों के 110 जिलों से होकर गुजरेगी। इसके अंतर्गत 100 लोकसभा सीटें आएंगी। rahul gandhi की ये यात्रा मुंबई में खत्म होगी।